हाय एवरीवन, इस वीडियो में हम बात करेंगे SSC MTS की सैलरी स्लिप के बारे में और सिर्फ ना ही सैलरी स्लिप के बारे में बात करेंगे। देखो, जो डीए हुआ है 50%, उसके बाद सैलरी तो बढ़ती ही बढ़ती है, साथ ही में आपकी बहुत सारी चीज़ें और बढ़ गई हैं। एक ये था कि जब डीए 50% हो जाएगा तो किस किस चीज़ में कितना कितना इंक्रीमेंट आएगा वो पहले ही सेट हो गया था कि एक बार डीए अगर 50% से बढ़ेगा तो ये ये चीज़ें बढ़ेंगी। जैसे यूनिफॉर्म के पहले जो रुपये मिलते थे अब वो बढ़ गए, आपकी बच्चों के एजुकेशन के लिए जो पैसे मिलते थे अभी वो बढ़ गए। बहुत सारी चीज़ें हैं जो अभी इंक्रीज हो गई हैं, तो वो सारी मैं इस वीडियो में कवर करूँगा। इसमें मैं आपको एक तो सैलरी स्लिप दिखाऊंगा एमटीएस की, एक्स सिटी की और बाई सिटी की, साथ में वो सारी चीज़ें बताऊंगा कि डीए 50% होने के बाद और क्या-क्या इंक्रीमेंट देखने को मिला है आपको। तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं without any further delay. But before starting this video please do subscribe this channel for more videos regarding SSC exams, jobs and all. तो आप ये जो स्क्रीन पर इमेज देख रहे हो सैलरी स्लिप का, ये एक एक्स सिटी की सैलरी स्लिप का इमेज है। यहाँ पर आप देख सकते हो ये महाराष्ट्र थाने की सैलरी स्लिप है। जो डेजिग्नेशन है वो आपकी एमटीएस की है। साथ ही में जो पे लेवल है वो 18,000 से लेके 56,900 तक का होता है। प्रान नंबर और ये कुछ चीज़ें जो कॉन्फिडेंशियल हैं वो हाइड कर रखी हैं। बेसिक पे एमटीएस का 18,000 होता है, ये आपको पता होगा। और यहाँ पर आप देख सकते हो कि ये जो सैलरी स्लिप है ये मार्च 2024 से है, मार्च 2024 की है। तो जो आपका डीए बढ़ा है वो मार्च में ही नोटिस आया था 50% डीए होने का, पहले 46% था, अभी डीए 50% हो गया है। तो जो आपका बेसिक पे है वो 18,000 है, डीए आपका 50% हो गया तो मतलब 9,000 रुपये हो गया। एचआरए आपका 30% हो गया है तो ये चौवन सौ रुपये चौवन सौ रुपये हैं। उसके बाद ट्रैवलिंग अलाउंसेस भी थोड़ा सा बढ़ा है, क्योंकि जब डी डीए बढ़ता है तो ट्रैवलिंग अलाउंसेस भी बढ़ते हैं, तो ये दो हज़ार पच्चीस रुपये हो गया है। आपकी जो ग्रॉस सैलरी बनती है वो चौंतीस हज़ार चार सौ पच्चीस रुपये बनती है, जिसमें से आपका कुछ professional tax, C G E G I S के थर्टी रुपये, ठीक है। आपके ये जो सत्ताईस सौ रुपये कटते हैं ये आपके pension and national pension scheme जो आपके प्रा, प्रान अकाउंट में जाते हैं उसमें जाते हैं, और ये आपका बेसिक पे और डीए दोनों मिला के उसका दस परसेंट कटता है, दो हज़ार सात सौ रुपये कटता है। और इसमें कुछ जैसे दो हज़ार सात सौ रुपये कटेगा तो लगभग तीन चार हज़ार रुपये गवर्नमेंट इंक्लूड करती है, और ये आपके जो पेंशन वाला खाता होता है उसमें भेज दिए जाते हैं। तो टोटल, और ये ढाई सौ रुपये सी जी एच एस कार्ड के लिए कटे हैं, तो टोटल आपके तीन हज़ार एक सौ अस्सी रुपये कट कर जो आपकी इन हैंड सैलरी आएगी, जो आपके अकाउंट में आएगा, वो आएगा इकतीस हज़ार दो सौ पाँच। ये जो सी जी एच एस के पैसे हैं ये आप कटवाना चाहें तो ये आपके ऊपर होता है कि आप कटवाना चाहते हैं या नहीं। अगर ये नहीं कटवाना चाहते तो आपके ढाई सौ रुपये और एक्स्ट्रा आएंगे, बस आपका सी जी एच एस कार्ड नहीं बनेगा, और वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, तो आप कटवाओ कटवा सकते हो और कटवाना भी चाहिए। तो आपके जो इन हैंड सैलरी है एम टी एस की एक्स सिटी में, जो कि इंडिया के अंदर सात आठ सिटी हैं एक्स, ज़्यादातर बाई सिटी ही है, तो बाई सिटी की सैलरी स्लिप भी दिखाऊंगा, लेकिन जो एक्स सिटी में सैलरी स्लिप है वो इकतीस हज़ार दो सौ पाँच रुपये है इस वक्त। अब हम बात करते हैं बाई जो बाई सिटी की सैलरी स्लिप है, तो चलो मैं आपको बाई सिटी की सैलरी स्लिप दिखा देता हूँ। ये जो आप सैलरी स्लिप देख रहे हो ये बाई सिटी नासिक की है, महाराष्ट्र में एक सिटी है नासिक, और वो बाई सिटी के अंदर आती है। तो ये आपकी जो सैलरी स्लिप है ये बाई सिटी की है, ठीक है। सारी चीज़ें सेम हैं, आप एमटीएस और ये मार्च की सारी चीज़ें जो आपकी हैं वो सेम है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर जो आपका बेसिक पे है देखो वो अठारह हज़ार है, डीए आपका नौ हज़ार है। देखो एक बात ध्यान रखो, आप एक्स सिटी में हो, वाई सिटी में हो, जेड सिटी में हो, डीए हर जगह सेम मिलता है। बेसिक पे हर जगह सेम होती है, डीए हर जगह सेम होता है। फ़र्क होता है एचआरए में और ट्रैवलिंग अलाउंस में, बस इसमें फ़र्क होता है। जैसे एक्स सिटी में चौवन सौ रुपये था और यहाँ पर ये इसका छत्तीस सौ रुपये है। मतलब एक्स सिटी में तीस परसेंट, वाई सिटी में ट्वेंटी परसेंट आपका बेसिक पे का, और टेन जेड सिटी में टेन परसेंट, और ट्रैवलिंग अलाउंसेस आपके तेरह सौ पचास रुपये हैं, जो वहाँ पर दो हज़ार पच्चीस रुपये के समथिंग थे। तो यहाँ पर जो टोटल सैलरी बनती है वो इकतीस हज़ार नौ सौ पचास रुपये बनती है, ठीक है। और जो इनका डिडक्शन हुआ है टोटल वो दो हज़ार नौ सौ अस्सी रुपये का डिडक्शन हुआ है। साथ ही में जो इनकी नेट पे है, जो इनके अकाउंट में पैसे आएंगे वो आएंगे twenty eight thousand nine hundred forty, ये नेट पे है, इतना अकाउंट में बाई सिटी में आएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आपको जेड सिटी की सैलरी स्लिप भी देखनी हो तो वो सैलरी स्लिप तो नहीं है मेरे पास, जिसमें बता देता हूँ। अठारह हज़ार आपकी बेसिक पे होगी, ठीक है। उसके बाद नौ हज़ार रुपये डीए आपको मिलेगा ही मिलेगा, अठारह सौ रुपये आपको एचआरए मिलेगा जो यहाँ छत्तीस सौ रुपये मिल रहे हैं, और जो आपका ट्रैवलिंग अलाउंसेस है वो सात सौ आठ सौ रुपये के समथिंग आएगा। तो इसको आप कैलकुलेट कर सकते हो कि कितना आपका जेड सिटी में जो आपका एमटीएस की सैलरी है वो बनेगी। अभी ये हमने सैलरी स्लिप दिखा दी मैंने आपको एक्स सिटी की, वाई सिटी की, एमटीएस की। अभी सैलरी के अलावा डीए पचास परसेंट होने के बाद और क्या क्या बढ़ा है वो हम बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ जो चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस और हॉस्टल सब्सिडी है उसमें आपको कितना इंक्रीमेंट देखने को मिला है। देखो जो अभी आपकी सब्सिडी है वो है, मतलब जो पास्ट में थी वो दो हज़ार दो सौ पचास रुपये थी, लेकिन डीए पचास परसेंट होने के बाद ये हो गई है दो हज़ार आठ सौ बारह रुपये पर मंथ। मतलब पहले अगर आपके, मतलब आपको ये पता होना चाहिए कि आप एमटीएस की जॉब कर रहे हो, अगर आपके बच्चे, मतलब बच्चे तो होंगे, अगर वाली बात तो है ही नहीं, शादी होगी बच्चे होंगे, तो आपके दो बच्चों तक, दो से ज़्यादा हैं तो उनके लिए फैसिलिटी नहीं मिलेगी एजुकेशन फैसिलिटी, बट दो बच्चों तक मिलेगी। और ऐसा नहीं है कि आपके पास तीन बच्चे हैं तो आपको मिलेगी, बिल्कुल ही नहीं मिलेगी, तीसरे बच्चे की नहीं मिलेगी, बट दो बच्चों तक आप ले सकते हो। मतलब दो हज़ार दो सौ पचास रुपये पर मंथ अभी तक मिलते थे, लेकिन अभी जब डीए पचास परसेंट हो गया है तो अभी दो हज़ार आठ सौ बारह रुपये हर महीने जो स्कूल की फ़ीस जाती है उसके लिए आप पैसे ले सकते हो गवर्नमेंट से। अब आपके बच्चा एक बहुत अच्छे स्कूल में पढ़ रहा है जिसकी फ़ीस कम है ज़्यादा है वो मैटर नहीं करती, गवर्नमेंट दो हज़ार आठ सौ बारह रुपये पर मंथ ही देगी, उससे ज़्यादा नहीं देगी। उसके बाद अगर आपका बच्चा हॉस्टल में रह रहा है, ठीक है, तो पहले मिलते थे छः हज़ार सात सौ पचास रुपये, अभी मिलेंगे आठ हज़ार चार सौ सैंतीस रुपये पर मंथ आपके बच्चे के लिए हॉस्टल सब्सिडी, अगर आपका बच्चा हॉस्टल में रह रहा है तो। ये तो हो गया चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस और हॉस्टल अलाउंसेस।
उसके बाद आपको मैं बता देता हूँ ड्रेस अलाउंसेस। पहले एक एमटीएस के लिए, अब देखो सबसे पहले तो आपका एक चीज़ बात एक आ, दूर कर देता हूँ डाउट कि यूनिफॉर्म का नाम आता है तो ऐसा नहीं है कि एमटीएस की कोई एक यूनिफॉर्म होती है। फॉर्मल कपड़े या जैसे आपके ऑफिस में कपड़े पहन के जाते हो वैसे पहन के जा सकते हो, कोई यूनिफॉर्म नहीं होती एमटीएस की। बस आपकी जो ड्रेसेस वगैरह हैं, जो अगर आप फॉर्मल कपड़े भी, मतलब उसके लिए एक ऐसा नहीं है कि अगर यहाँ ड्रेस अलाउंसेस मतलब यूनिफॉर्म के लिए पैसा मिल रहा है तो कोई यूनिफॉर्म होती होगी एमटीएस की, कोई यूनिफॉर्म नहीं होती, बस आपको पैसे मिलते हैं। पहले मिलते थे अभी तक पाँच हज़ार रुपये एक साल में एक बार, अभी मिलेंगे छः हज़ार दो सौ पचास रुपये एक साल में एक बार, और मोस्ट प्रोबेबली ये जुलाई में मिलते हैं। उसके बाद मैं बात कर लेता हूँ special allowance for child care. देखो, women with disability shall be paid special allowances for child care from the time of child birth till the child is two years old. मतलब कि देखो, अगर कोई वुमेन है जो कि डिसेबल्ड है और जॉब कर रही हैं, ठीक है, और उनका बच्चा होता है तो उनकी चाइल्ड केयर के लिए उन्हें किसी को रखना पड़ेगा ना। गवर्नमेंट ऐसा मानती है कि भाई वो इंडिपेंडेंट है, उनकी फैमिली में कोई नहीं है, ठीक है, तो उनको पहले जो मिलते थे वो तीन हज़ार रुपये पर मंथ मिलते थे, ठीक है, टेक केयर करने के लिए उनकी बच्चों, अगर मतलब जैसे टेक केयर करने वाला कोई होता है ना, उसको अपने यहाँ रखने के लिए तीन हज़ार रुपये पर मंथ। अभी वो क्लेम कर सकती हैं तीन हज़ार सात सौ पचास रुपये पर मंथ ले सकते हैं गवर्नमेंट से। ये पर मंथ मिलेगा जो वुमेन डिसेबल्ड हैं और जो जॉब कर रही हैं एज ए एमटीएस, अपने बच्चे की टेक केयर के लिए तीन हज़ार सात सौ पचास रुपये ले सकती हैं जब तक उनका बच्चा दो साल तक नहीं हो जाता, ये ध्यान रखिए। और ये डिसेबिलिटी वगैरह कितनी होनी चाहिए ये सारी यहाँ पर मैक्सिमम है। और ये भी लिखा हुआ है कि दो साल तक, जब तक बच्चा आपका दो साल तक नहीं होता जब तक गवर्नमेंट आपको पे करेगी। उसके बाद एच आर ए बढ़ा है। देखो पहले एच आर ए कितना था, पहले एच आर ए था सत्ताईस परसेंट, अभी एच आर ए हो गया तीस परसेंट एक्स सिटी में। वाई सिटी में अठारह परसेंट था, अभी एच आर ए बीस परसेंट हो गया। जेड सिटी में नौ परसेंट था, अभी एच आर ए दस परसेंट हो गया। तो ये आपका एच आर ए भी बढ़ चुका है, आपका एच आर ए भी तीस परसेंट, बीस परसेंट, दस परसेंट बढ़ गया है आफ्टर डी ए पचास परसेंट। मतलब अभी जो एच आर ए है वो कम से कम आपका चौवन सौ, छत्तीस सौ और अठारह सौ एक्स वाई जेड सिटी में आपको इतना देखने को मिल जाएगा, ठीक है। उसके बाद कंपोजिट ट्रांसफ़र ग्रांट, अभी वैसे तो ये ना समझो तो भी चलो मैं बता देता हूँ कि जैसे कि आप आ, कहीं अपने आउट ऑफ स्टेट कर रहे हो जॉब, आप जब रिटायरमेंट होते हो, जब रिटायर होंगे तो पहले आप अपनी स्टेट अगर वापस जाके रहना चाहते हो तो आपको एक एक मंथ की एक्स्ट्रा इनकम मिलती थी, ठीक है। जो लास्ट मंथ का बेसिक पे है, जो आपका मंथ है, उसकी एक मंथ की आपको एक्स्ट्रा इनकम मिलती थी कि आप वहाँ पे ट्रांसफ़र कर रहे हो तो कुछ एक्स्ट्रा खर्चे के लिए। अभी वो पहले जैसे अगर आपकी जब रिटायर होंगे, सपोज आपकी दो लाख सैलरी है, ठीक है, डेढ़ लाख सैलरी है, तो पहले मिलता था उसका अस्सी परसेंट, लेकिन अभी मिलेगा hundred percent of the basic.
ठीक है। तो ये आपको, और अगर आप अंडमान निकोबार या लक्षद्वीप जैसी जगह पे हैं तो पहले 100% ऑलरेडी था, अभी 125% ऑफ द बेसिक मिलेगा। तो ये कंपोजिट ग्रांट, ये वैसे आपका भी मतलब का नहीं है, पहले ये जो ऊपर की तीन चार चीज़ें हैं ये जो इंक्रीज हुई हैं ये आपके मतलब की चीज़ें हैं और ये इसीलिए मैंने थोड़ा अच्छे से मेंशन करके आपको समझाया है। आई होप आपके सारे डाउट क्लियर कर पाया हूँ। फिर भी अगर कोई डाउट है तो आप नीचे कमेंट करना, I will definitely reply your comment. आपसे मुलाकात होगी किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ख्याल रखिए अपना।